सच में हमारे बाल गणेश विग्न हरता ही हैं, उनके कृपा से ही हम इस तरह का शहर बना पाए हैं, और इंटरनाशनल गालेक्सी के बेस्ट प्लानेट के विनर भी हैं। जॉंबो भाई, इतनी बड़ी ट्रोफी के विनर होने के बाद भी आप नम रहें, और आप में जरा भी घमन नहीं, वरना राजा अमय तो अपने घमन में एकदम चूर चूर हो गया था, राजा अमय? अरे ये कानी तो एकदम सालिड है, और थोड़ी कमेडी भी, रुकरु को पताता हूँ, जहर बदमाश, सारे मोदक तो मकेली में खा सती, गणेश, मुझे पता है मा, आप गुस्सा नहीं हो, क्योंकि मा का सुक बेटे के पीट भरने से ही होता है, कितना नटकट हो गया है मेरा गणेश, ये सब मूलटका के क्यों बैठे हैं, क्या हुआ दोस्तों, उदास क्यों बैठे हो, प्रभू, हम पुराने खेल खेल कर उखता गए हैं, कुछ नया खेलना चाहते हैं, किन्तु समझ नहीं आरा कि क्या खेलें, समस्या तो गंभीर है, वह, में क्या नया खेल, तुम सब आसपस विखरे फूलबत्ते उठा ले आओ, जल दी, जुआ क्य प्रभू की, निए क्या है, प्रभू, इसे गें कहते है, बाल्ची कृष्णा इसी तरह की गें से खेलते थे, अब हम क्यों आधे,श्या खेल सुआ ऑब कीों, मैं इसे उच्छालूगा और तुम्हे इसे पकड़ना होगा जो भी इसे पकड़ेगा वो इसे दुबारा उच्छाल देगा समझ गए तो ये गई गेंद हवा में वाप रभू ये खेल तो बहुत मज़दार है अब देखता हूँ कोई कैसे पकड़ेगा मेरी फेकी गेंद को अगम गेंद तो बहुत बड़ी हो गई है इस गेंद के आगे कुई आ गया तो वो मर भी सकता है ये कैसा घोर अनद कर दिया मैंने मुझे जीने का कुई अधिकार नहीं है यही मेरी नियत यह प्रभू उदर देखे रिशी मुनी अधिया आप आपके दर्शन पाकर में धन्य हो गया रिशी वर आप जानते बुझते मृत्यू के सामने क्यों खड़े हुए मैं पापी हूँ प्रभू मेरे साथ ऐसा होना ही सही है मैं पूरी बात सुनना चाहता हो रिशी वर प्रभू भगवान शिव की पूजा के लिए मुझे सोनी चान्दी की आविशक्ता थी जिसे पाने के लिए मैं राजा अमय के पास पहुचा और वहां मैं आपके अवशक्ताओं को पूरा करूँगा रिशी वर किन्तु आपको शिव की नहीं मेरी पूजा करनी होगी मुझे अपना भगवान समझे शमा राजन मैं ऐसा करके अपने शिव का अपमान नहीं कर सकता तो जा पाखंडी जाकर अपने शिव से ही सोना चान्दी मेरे पास कुछ नहीं तुमारे लिए तुमारे लिए राजा अमय के वो कड़वे शब्द मेरे लिए असाहनी होते जा रहे है प्रभू मैंने अपने शिव के लिए ऐसी पाति सुन कैसे ली मेरे महा देव का अपमान मैं छोड़ूंगा नहीं उस राजा को शान प्रंदी र तुम जीत गया गम जैसे क्रिष्ण बगवान ने गेंच से खेलते हुए कालिया नाक को मारा था वैसे ही हम राजा अमय के अहंकार को भी मारेंगे अब क्या करना है प्रभू ये करना है बोलो अलग निरंजान महमंत्री आज भिक्षा मांगने कोई भिक्षु नहीं आया आप महान है राजन इधर आपने भिक्षा की बात की और उधर भिक्षु का आगए बोलो रिशी वार क्या मांगते हो रिशी मुनियों के आने पर पहले स्वागत होता है राजन तुम तो भिक्षा देने की बात क करने लगे वेकार की बातों से समय नश्ट मत करो रिशी बोलो क्या मांगते हो सुना है राजन तुम अपने आपको भगवान समझने लगे हो अपनी पूजा करवाना चाहते हो साही सुना है हम तुम्हारी पूजा करने को तयार है राजन किन्तु एक शर्त है कैसी शर्त आपक तो कुछ ऐसा वांगते जिससे तुम्हारा जीवन बदलता महामंत्री दोनों शर्ते पूरी की जाए तो प्रतीक्षा कैसी महामंत्री सिख्का डालिए और बाल का वजन कर दीजिए जी बाहराज क्या तुम लोगों को मोदक बनाने आते हैं जी महाराज तो बना कर लाओ पुत्र जो आग्यारिशिवर मुझे तो गुड के लड्डू खाने है मुझे तिल के लड्डू और मोदक खाने है मेरे और इनके लिए भुजिया और आलू की सबजी लाईए हल्वे के साथ और मेरे लिए वो सब लाईए जो सबने मंगवाया है जो आग्यारिशिवर अधिक खाने से पेट गड़बड हो जाता है नंद रिशी जब तुम्हारा पेट गड़बड करे तब बताना वैदी को बुला लेंगे इस से भी बड़ा तराजू लाओ जाने कौन रिशी है ये कितना खाते है आज तो बुरे भसे राजकोष खत्म हो गया तो क्या हुआ राजन अपनी राजगद्दी आभूशन और इस मुकुट से भी तो तोल सकते हो मेरे बाल को मामंत्री राजगद्दी लाओ जो आग्या प्रभू अरे पुत्र थोड़ा जल्दी जल्दी लाओ भोजन कब का खत्म हो गया है रिशी के बाल वाला पलड़ा तो उपर उठने का नाम ही नहीं ले रहा उठ जाएगा मंत्री जी उठ जाएगा राजन की पत्नी के गहने जो बचे हैं ले आओ क्यों रिशिवर अब मैं क्या कहों नंदरिशी ये जाने और इनका काम जाने आ मंत्री हमें यहां क्यों बुलाया है महाराज रानी हमें आपके अभुषड चाहिए किन्तु परंतु का समय नहीं है रानी आप अभुषड दीजिए हुआ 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 है रिशियों का पेड़ भर गया तभी तो डकार ले रहे हैं और लाओ पुत्र हमें भूख लगी है ये भगवान अब कहां से लाओ इनके लिए भोजन प्रभू हमारे पास तो एक फूटी कोडी भी नहीं बची तो अब इस बाल कैसे होगा महाराज एक समस्या और है इन साधुने सारे अन्भंडार चट कर दिये हैं किन्तु इनकी भूख शान्थी नहीं हो रही है प्रभू मुझे लगता हमें प्रचा से धन और अन की वसूली करनी चाहिए ये प्रचा के साथ अन्याय होगा महमंत्री ये अन्याय नही प्रजा का धन भी चड़ गया किन्तु बाल का वजन नहीं हुआ अब क्या करूँ ये ये नहीं हो सकता राजन साधू के भेश में अवर्ष्य कोई दिव्व शक्ति है जो आपकी परिक्षा ले रही है इससे पहले की कोई अनर्थ हो जाए इनसे शमा मांग लीजे रुक्यों गय पुत्र भोजल लाईए साधू भूके है हाम भूके है भोजल लाओ शमा करे प्रजासे लाया अन्नवंडार भी खत्म हो चुका है क्या हुआ राजन तुम तो भक्तों को भरपेट भोजन भी नहीं करवा सकते कैसे भगवान हो तुम शमा करे प्रभू मैं आंकार में आकर ये भूल कर बैठा आप अवश्य कोई दिव्य शक्ति है मुझे अपना प्रभू ये कह रहा है कि जैसी आपके इच्छा आपके दर्शन पाकर मैं धन्य हुआ प्रभू राजन यदि तुम अहंकार से दूर रहना चाहते हो तो अपने चारों और सच्छे मित्रों और सच्छे सलाकारों को जगा दो चापलूसों को नहीं मैं अपनी भूल सुधार प्रभू और अपनी प्रजा से माफी मांगते हुए उनका धन लोटा दूंगा और जिन रिशिवर को पूजा के लिए मना किया था उनकी पूजा भी करवाऊंगा किन्तु भगवन जीने के लिए भोजन के आवशक्ता होती है वो सब तो आपने खतम कर दिया तो अब मुझ झाल